Vijay के पास एक कंपनी के 500 शेयर्स थे जिनकी फेस वैल्यू थी रुपीज़ टेन और जिनको रुपीज़ टू premium पे इशू किया गया था। आपको जर्नल एंट्री पास करनी है for the forfeiture of Vijay share under the following cases. सबसे पहला केस आपका यह है बच्चों कि विजय ने Allotment नहीं दी। ठीक है बच्चों, Allotment कितने की थी वो मैंने ऊपर स्पेसिफाई किया हुआ है। एप्लीकेशन वैसे है रुपीज़ थ्री की, Allotment है रुपीज़ फाइव की जिसमें दो premium के भी हैं, दो रुपये First Call के हैं और दो रुपये ही Final Call के हैं। केस वन में विजय ने Allotment नहीं दिया है जो कि पाँच रुपये पर शेयर है और उसका शेयर इमीडिएटली फॉरफिट कर लिया गया है। ये जो मैंने एनसी लिखा है First Call और Final Call के आगे, इसका मतलब है वो पैसे मांगे ही नहीं गए। ठीक है बच्चों, अब इस केस वन में विजय के शेयर को फॉरफिट करने की एंट्री कैसे बनेगी, आइए देख लेते हैं। बच्चों एंट्री बनेगी share capital account debit, securities premium account debit, to forfeit shares account, to calls in arrear account. जब आप विजय के शेयर को फॉरफिट करेंगे तो उसका शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट हो जाएगा with a called up value of share, जो कि कैपिटल का भी सिर्फ छः रुपये ही मांगा गया है, तीन एप्लीकेशन का और तीन Allotment में। Allotment में वैसे पाँच रुपये मांगे गए हैं, मगर उसमें दो रुपये तो किसके हैं बच्चों, आ, premium के, तो शेयर की कॉल्ड अप वैल्यू आ जाएगी छः। ठीक है बच्चों, दो रुपये First Call के और दो रुपये Final Call के भी मांगे ही नहीं गए हैं। और विजय पे हैं फाइव हंड्रेड शेयर्स, कैपिटल का कॉल्ड अप वैल्यू पर शेयर है छः, तो शेयर कैपिटल अकाउंट आपका डेबिट होगा विद रुपीज़ थ्री थाउजेंड, फाइव हंड्रेड इंटू सिक्स। ठीक है बच्चों, अब विजय ने premium नहीं दिया इसलिए हमने premium को डेबिट किया है, क्योंकि उसने Allotment नहीं दिया और premium Allotment के साथ दिया, लिया जाना था। अब क्योंकि विजय ने premium नहीं दिया तो इसलिए हम premium को डेबिट करेंगे। Premium है रुपीज़ टू पर शेयर और विजय पे है फाइव हंड्रेड शेयर, तो सिक्योरिटी premium जो डेबिट किया जाएगा विद रुपीज़ वन थाउजेंड किया जाएगा। ठीक है बच्चों, अब ये जो हमने क्रेडिट साइड में लिखा है फॉरफिट शेयर अकाउंट और कॉल्स इन अरियर अकाउंट, तो इनमें वो पैसा लिखा जाएगा जो कैपिटल का है और मिल चुका है। ठीक है बच्चों, और कॉल्स इन अरियर में वो पैसा लिखा जाएगा जो कैपिटल का है या premium का है और नहीं मिला है। ठीक है बच्चों, कैपिटल का मिला हुआ पैसा फॉरफिट शेयर अकाउंट में और कैपिटल और premium दोनों का नहीं मिला हुआ पैसा कॉल्स इन अरियर अकाउंट में लिखा जाएगा। इस बात को याद रखिएगा बच्चों, premium तभी डेबिट किया जाता है जब वो नहीं मिला हो और उसका अमाउंट कॉल्स इन अरियर में इंक्लूडेड होता है। और अगर premium मिल चुका होता है तो हम premium को डेबिट ही नहीं किया करते हैं, तो उसका अमाउंट नीचे कहीं भी इंक्लूडेड नहीं होगा। ठीक है, ना फॉरफिट शेयर अकाउंट में ना कॉल्स इन अरियर अकाउंट में। बट फिलहाल क्योंकि वो नहीं मिला है इसलिए हम उसको डेबिट किया है और उसका amount calls in arrear account में इंक्लूडेड है।
तो फॉरफिट शेयर अकाउंट में सिर्फ एप्लीकेशन का पैसा आएगा जो रुपीज़ थ्री पर शेयर है, क्योंकि विजय ने सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन पे की है जो कि रुपीज़ थ्री पर शेयर है। ठीक है बच्चों, और उसने जो नहीं पे किया वो टोटल है रुपीज़ फाइव पर शेयर, जिसमें तीन कैपिटल के हैं और दो, अ, premium के हैं, तो फाइव हंड्रेड इंटू फाइव हो जाएगा बच्चों ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। और इस तरह से विजय के शेयर के forfeiture की एंट्री बन जाएगी इन द केस वन। आइए अब बात करते हैं अबाउट केस टू। केस टू में बच्चों विजय ने Allotment नहीं दिया, मगर उसका शेयर Allotment के तुरंत बाद फॉरफिट नहीं किया गया। जब विजय ने First Call भी नहीं दी तब उसके बाद जाके उसका शेयर फॉरफिट किया गया है। तो विजय का जो शेयर फॉरफिट किया गया है बाय द कंपनी वो आफ्टर द First Call किया गया है। ठीक है बच्चों, तो जब विजय का शेयर फॉरफिट किया जाएगा तो शेयर कैपिटल का जो कॉल्ड अप वैल्यू है वो रुपीज़ एट पर शेयर हो जाएगी। तीन ये वाले, तीन ये वाले और दो ये वाले। कैपिटल को में हम सिर्फ तीन काउंट करेंगे, पाँच नहीं बच्चों, ध्यान रखिएगा यहाँ पर। तो टोटल कॉल्ड अप वैल्यू हो गई तीन, तीन, छः और दो आठ। ठीक है बच्चों, और premium अब भी नहीं मिला है तो सिक्योरिटी premium को भी डेबिट करना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, दो रुपये से। फॉरफिटेड अमाउंट अब भी रुपीज़ थ्री पर शेयर ही रहेगा, बिकॉज अभी भी उसने सिर्फ एप्लीकेशन ही दिया है, और जो अमाउंट नहीं दिया है उसने वो टोटल हो जाएगा पाँच ये और दो ये सात, क्योंकि नहीं मिले हुए पैसे में premium भी इंक्लूडेड होता है और कैपिटल का भी पैसा जो नहीं मिला है वो भी इंक्लूडेड होता है। तो कैपिटल का पाँच रुपये नहीं मिला, premium का दो रुपये नहीं मिला, तो टोटल सात रुपये नहीं मिला आपको। ठीक है बच्चों, तो आइए अब एंट्री देख भी लेते हैं। तो शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट होगा पाँच सौ इंटू आठ से, जो कि रुपीज़ फोर थाउजेंड हो जाएगा। Premium अब भी नहीं मिला तो पाँच सौ इंटू दो वन थाउजेंड इधर आ जाएगा। फॉरफिट शेयर में केवल एप्लीकेशन मनी आएगा अब भी फाइव हंड्रेड इंटू थ्री फिफ्टीन हंड्रेड, और कॉल रेट में आ जाएगा five hundred into seven thirty five hundred. ठीक है बच्चों, इन थर्टी फाइव हंड्रेड में, अ, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड Allotment का अरियर है और वन थाउजेंड जो है वो First Call का अरियर है। ठीक है बच्चों, और अगर आपने कॉल सेंटर अकाउंट ओपन नहीं करा होता, वह आप कॉल सेंटर अकाउंट आप मेंटेन नहीं कर रहे होते, तो यहाँ पे हमें टू शेयर Allotment अकाउंट और to share First Call account लिखना पड़ता। शेयर Allotment अकाउंट में लिखते ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और First Call अकाउंट में लिखते वन थाउजेंड। ठीक है बच्चों, आइए बात कर लेते हैं अबाउट केस थ्री। केस थ्री में बच्चों जो विजय है उसने एप्लीकेशन भी दे दी है। यहाँ पे से केस थ्री कर लेते हैं बच्चों। तो केस थ्री में बच्चों विजय ने एप्लीकेशन दे दी है, Allotment भी दे दी है। ठीक है बच्चों, मगर उसने First Call नहीं दिया और उसके तुरंत बाद ही उसका शेयर फॉरफिट कर लिया गया।
ठीक है बच्चों, तो शेयर कैपिटल का जो कॉल्ड अप वैल्यू है वो अब भी रुपीज एट पर शेयर रहेगा। आखिरी के दो रुपए जो Final Call के वो अब भी नहीं मांगे गए। तो शेयर कैपिटल अकाउंट तो डेबिट होगा विद रुपीज एट, तो फाइव हंड्रेड इंटू एट तो शेयर कैपिटल अकाउंट में आ जाएगा। मगर इस बार आप सिक्योरिटीज premium अकाउंट डेबिट नहीं करेंगे क्योंकि वो मिल चुका है। ठीक है बच्चों, क्योंकि विजय ने Allotment दे दी है तो हम सिक्योरिटी premium अकाउंट को डेबिट नहीं करेंगे। क्लियर बात बच्चों? तो इस बार forfeiture की एंट्री में सिक्योरिटीज premium अकाउंट डेबिट नहीं किया जाएगा, याद रखिएगा इस बात को। और मिला हुआ पैसा आठ नहीं केवल छह कहलाएगा। तो जो forfeit शेयर अकाउंट में पैसा ट्रांसफर किया जाएगा शेयर कैपिटल का मिला हुआ, वो सिर्फ रुपीज सिक्स पर शेयर ट्रांसफर किया जाएगा। द रीजन इज कि अगर premium मिल चुका होता है तो ना वो अमाउंट डेबिट किया जाता है और ना ही अमाउंट वाला forfeit शेयर अकाउंट में इंक्लूडेड होता है। और रही बात अरियर की, तो अरियर तो कहलाएगा केवल रुपीज टू पर शेयर। तो five hundred two calls in arrear account में या फिर शेयर First Call अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो आइए बच्चों देख लेते हैं इसके forfeiture की एंट्री। तो बच्चों एंट्री तो ये रही आपकी, हमने शेयर कैपिटल अकाउंट का डेबिट किया है, सिक्योरिटीज premium अकाउंट डेबिट नहीं किया है क्योंकि वो मिल चुका है, फॉरफिट शेयर अकाउंट को क्रेडिट किया है, कॉल्स इन अरियर अकाउंट को क्रेडिट किया है। शेयर कैपिटल अकाउंट तो डेबिट होगा with rupees four thousand five hundred into eight, forfeit share account credit होगा with rupees three thousand five hundred into six. याद रखिएगा premium जो मिल चुका है हमने उसको मिले हुए अमाउंट में काउंट नहीं किया। कहने को तो रुपीज़ एट मिल चुका है तीन एप्लीकेशन के और पांच Allotment के, लेकिन उन रुपीज़ एट में से दो premium के मिल चुके थे, इसलिए मिले हुए पैसे को हम केवल रुपीज़ सिक्स पर शेयर ले रहे हैं। और कॉल्स इन अरियर में आएगा फाइव हंड्रेड टू जो पैसा नहीं मिला है that is rupees one thousand. और इस तरह से ये केस थ्री की एंट्रीज बन गई बच्चों। आइए अब बात करते हैं अबाउट केस फोर। केस फोर में बच्चों विजय ने दोनों कॉल्स नहीं पे करी हैं और उसके बाद उसका शेयर फॉरफिट हुआ है, यानी आफ्टर द Final Call. तो केस फोर में भी विजय एप्लीकेशन दे चुका है, Allotment दे चुका है, एंड क्योंकि वो Allotment दे चुका है तो हम सिक्योरिटीज premium अकाउंट को डेबिट नहीं करेंगे forfeiture की एंट्री में। और मिला हुआ पैसा आठ नहीं बल्कि छः ही कहलाएगा, क्योंकि अगर premium मिल चुका होता है तो उसे मिले हुए पैसे में काउंट नहीं करते हैं। ठीक है बच्चों, तो एंट्री क्या बनेगी आइए देख लेते हैं। एंट्री बनेगी share capital account debit to forfeit share account to calls in arrear account. ठीक है बच्चों, अगर calls in arrear account open नहीं किया है तो to share First Call account to share Final Call account, लेकिन हमने क्योंकि अरियर अकाउंट ओपन किया है तो दोनों के अरियर हम इसमें जोड़ के लिख देंगे। शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट होगा इस बार पाँच सौ इंटू दस से, क्योंकि इस बार कंपनी सारे पैसा मांग चुकी है, पूरी फेस वैल्यू कॉल्ड कर चुकी है। तो केस फोर में आपका शेयर कहलाएगा fully called up. Fully called up इसलिए कहलाएगा क्योंकि entire face value has been called by the company. तो पाँच सौ इंटू दस, पाँच हजार यहाँ डाल दीजिए।
Forfeit share account में मैंने कहा था बच्चों आपको कि हम Allotment का सिर्फ तीन रुपये ही मिला हुआ मानेंगे, क्योंकि premium जो मिल चुका होता है वो forfeit share account में उसका पैसा ट्रांसफर नहीं किया जाता है और ना ही सिक्योरिटी premium अकाउंट डेबिट किया जाता है ऐसे केस में। और तीन एप्लीकेशन के मिल चुके हैं तो टोटल मिले हुए पैसे हैं छः, तो पाँच सौ इंटू छः थ्री थाउजेंड, और नहीं मिला हुआ पैसा है रुपीज़ फोर पर शेयर, दो First Call के और दो Final Call के, तो फाइव हंड्रेड इंटू फोर होता है बच्चों टू थाउजेंड। तो इस तरह से आपका शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट हुआ with rupees five thousand, forfeit share account हुआ थ्री थाउजेंड से क्रेडिट, और अरियर क्रेडिट हुआ विद रुपीज़ टू थाउजेंड। और ये इकलौता केस है जहां पर शेयर फुली कॉल्ड अप है। इससे पहले तीनों केसेस में कंपनी ने एंटायर फेस वैल्यू मांगी ही नहीं थी। केस वन में शेयर की कॉल्ड अप वैल्यू छः आई थी, केस टू और थ्री में रुपीज़ एट आई थी, और केस फोर और जो आखिरी केस है इसी में शेयर की, अ, called up value rupees ten पर शेयर आई है। दैट्स वाई हम कह सकते हैं कि शेयर इन केस फोर जो है वो फुली कॉल्ड अप है। ठीक है, फुली कॉल्ड अप का मतलब entire face value has been called by the company. Clear बच्चों? अ, यहाँ पर मैं आपको ये भी क्लियर कर दूं कि ये जो क्वेश्चन मैं आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूँ ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है of the book T S Grewal edition two thousand twenty three। ये चैप्टर नंबर एट है उस बुक का, सेकंड बुक है उसकी, ये वॉल्यूम टू। ठीक है, chapter eight company accounts accounting for share capital, और पेज नंबर एट पॉइंट वन वन एट पर ये क्वेश्चन गिवन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट। ठीक है बच्चों।